नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे और अपनी लाइफ में खुश होंगे। दोस्तों आज आंख में आंसू आ गए, ये खुशी के आंसू है। जी हाँ दोस्तों, आज पहली बार मैंने इंडिया को वर्ल्ड कप जीतते हुए देखा है, बोल भी नहीं पा रहा हूँ, पहली बार मैंने देखा है। हालांकि मैं क्रिकेट 2016 से देख रहा हूँ या 2015 से, लेकिन जब से मैंने क्रिकेट देखना शुरू की रही है, जब से इंडिया वर्ल्ड कप नहीं जीता है, और ये आज मेरी आंखें लाल हो रही है, मैं रोक रहा हूँ खुद को, कंट्रोल कर रहा हूँ वीडियो में कि नहीं रोऊं मैं, लेकिन दिल से खुशी है। एक वक्त पर 29 गेंद में 29 रन चाहिए थे, वो अक्षर पटेल को हेनरिक क्लासन ने धो दिया था, 24 रन पड़ गए थे। जब मैं बैठा बैठा यूं मैच देख रहा था, लेकिन फिर मैं बेड पे लेट गया और फिर मैं भगवान से शिकायत कर रहा था, भगवान क्या हमारी किस्मत में रोना लिखा है क्या? आज नहीं तो कभी नहीं। अगर आज हम वर्ल्ड कप नहीं जीते तो इतने इससे आसान मौका क्या मिलेगा यार। हम लगातार 10 मैच जीते, हमारे सामने अफ्रीका जो हमेशा चोक करती है, आज वो भी इतना अच्छा खेल रही है। शब्द नहीं है यार दोस्तों। लेकिन वो जसप्रीत बुमराह का ओवर जिसमें मात्र 2 रन आए और मार्को जैनसन का विकेट आया है ना, उसके बाद हार्दिक पांड्या ने क्लासेन को आउट करा, उसके बाद अर्शदीप सिंह ने आ, किसको आउट करा, अर्शदीप सिंह ने किसी को आउट नहीं करा, लेकिन रन बहुत कम दिए। फिर वो हार्दिक पांड्या ने डेविड मिलर को आउट करा और उसके बाद रबाड़ा को भी हमारे हार्दिक पांड्या ने आउट करा। केशव महाराज ने भी दिल से इंडियन प्लेयर्स को शुभकामनाएं दी। जब वर्ल्ड कप जीते ना हम आखिरी गेंद पर, तो केशव महाराज ने गले लग के सभी खिलाड़ियों को बोला नहीं आप बहुत अच्छा खेले, आप जीत गए। और उसके अलावा क्योंकि वो केशव महाराज इंडियन है, लेकिन उन्होंने भी फर्स्ट प्रायोरिटी अपने देश को दी। जब उन्होंने रोहित शर्मा को आउट करा, ऋषभ पंत को आउट करा, तो आपने देखा होगा कुछ ऐसे वो छाती पे हाथ रख के, अपने सीने पे हाथ रख के कुछ मंत्र पढ़ रहे थे, वो अपने भगवान को याद कर रहे थे, वो अपने राम भगवान को याद कर रहे थे। लेकिन एट दी एंड गेम खत्म हुआ, उन्होंने इंडियन टीम को ब्लेसिंग्स दी, शुभकामनाएं दी, कॉन्ग्रेचुलेशंस कहा। और आंसू रुक जा यार, रुक जा, ये खुशी के आंसू है। एक तो वक्त पर लग रहा था कि इंडिया हार गई, कुछ बोलने में ही नहीं आ रहा, रिपीट पे रिपीट करे जा रहा हूं। स्कोर कार्ड की बात कर लेते हैं तो पहले इंडिया ही टॉस जीतती और बैटिंग चुन लेती है, और जब 29 गेंद में 29 रन चाहिए थे ना, अरे यार ये पिच तो बहुत आसान था, ऐसा सोचने लगा बाद में मैं, अरे यार इंडिया को चेस कर लेना था यार, देखो वो कितनी आसानी से चेस कर रही है, वो हेनरिक क्लासन कैसा मार रहा है, वो ट्रिस्टन स्टब्स कैसा मार रहा है, वो क्विंटन डिकॉक कैसा मार रहा है, हमने क्यों इतनी बड़ी गलती कर दी।
लेकिन रोहित शर्मा रोहित शर्मा है, वो कप्तानों का कप्तान है। अगर उसने कुछ डिसीजन लिया है ना तो सही साट लिया होगा, ऐसा हमें मानकर चलना चाहिए। और वो डिसीजन सही था। आज रोहित शर्मा आउट हो गए। मैंने कल भी बोला था, मैंने तीन की प्लेयर्स बताए थे मेरे, मैंने कल भी बोला था विराट कोहली बड़े मैचों का प्लेयर है, वो बड़े मैचों में चलेगा। और रोहित शर्मा ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोला था इंग्लैंड के खिलाफ मैच जीतने के बाद, हाँ माना विराट कोहली के रन नहीं आए, लेकिन उसने अपना बेस्ट प्रदर्शन फाइनल के लिए बचा रखा है। आज छिहत्तर रन बनाए, आई थिंक उनसाठ गेंद में बनाए है ना, फिफ्टी नाइन गेंद में, और बना देता। अगर विराट कोहली टिका रहता तो 200 रन बन जाते। और मैंने मेरे पापा से बोला भी था, हम दोनों साथ में मैच देखते हैं, हम दोनों ही घर में क्रिकेट के हम दो ही जने प्रेमी, एक तो मेरे पापा और मैं। तो पापा से बोला था, पापा अगर विराट कोहली टिका रहता तो ये 10 रन ज़्यादा बनते। माना हार्दिक पांड्या बड़ा हिट कर लेता है और जडेजा बड़े हिट कर लेते हैं, लेकिन विराट कोहली सेट खिलाड़ी है। और अगर विराट कोहली की आंखें टिक जाती है ना एक बार पिच पर, तो आपको पता है कैसे छक्के मारते हैं वो। वो हारिस रऊफ को भूल गए क्या? और वर्ल्ड कप 2023 में देख लो, पाकिस्तान के खिलाफ एशिया कप 2023 में देख लो, जहां पर विराट कोहली ने 121 रन बनाए थे। विराट कोहली बड़े मैचों का प्लेयर है। वो बोलते हैं ना, जहां पर पंगे बड़े होते हैं ना, वहां पर हमारे किंग कोहली खड़े होते हैं, वही बात है। और रोहित शर्मा सैल्यूट है आपको, पूरी भारतीय टीम को सैल्यूट है। 29 गेंद में 29 रन, और ये ठीक वैसा ही मैच था जहां पर वो इंडिया वर्सेस पाकिस्तान मैच हुआ था, वहां पर भी 46 गेंद में 46 रन चाहिए थे, यहां पर भी 29 गेंद में 29 रन चाहिए थे। और लेकिन वो पाकिस्तान थी, वो एक घटिया टीम थी, ये अफ्रीका थी। लेकिन जैसे हेनरिक क्लासेन आउट हुआ, थोड़ी उम्मीदें हमारी जग गई थी, नहीं यार ये हमारे मिलर और ये मार्को जेनसन, हमारी अर्श-, अर्शदीप सिंह, बुमराह, हार्दिक पांड्या को नहीं खेल पाएंगे। एक डिसीजन मुझे गलत लगा था जब रोहित शर्मा ने, अ, axarpatel को ओवर दे दिया था, क्योंकि उस, उसके पहले ओवर में कुलदीप यादव को अच्छे खासे रन पड़ गए थे, फिर भी रोहित शर्मा ने axarpatel को र-, ओवर दिया। और आपने ये देखा होगा हमारे सारे स्पिनर्स को काफी ज्यादा रन पड़े, काफी ज्यादा रन पड़े। एक मिनट में यार मैं मोमेंट मिस नहीं करना चाहता, मैं क्या कर रहा हूं अब हॉट स्टार चालू करके मैं, मैं ट्रॉफी लेते हुए भी देखना चाहता हूं इंडिया को। आप भी हॉट स्टार चालू कर लो, मेरी वीडियो भी देख लो, या मुझे पता आप वीडियो बाद में देखोगे, पहले ये मोमेंट देखोगे, तो मैं भी देखना चाहता हूं, इसलिए चालू कर लेता हूं और आप भी देखना। अगर मैं आपको दिखा सका तो दिखा दूंगा।
Very hard, but something was not clicking, and I think today was.
Sound कम कर लेता हूं, नहीं तो हॉट स्टार वाले मुझे कॉपीराइट दे देंगे, बोले हमारी चीजें क्यों इस्तेमाल कर रहा भाई तू। नहीं कर रहा हूं भाई आपकी चीजें इस्तेमाल, सिर्फ मैं देखूं, आपको नहीं दिखाऊंगा। आप आपके मोबाइल या आपके टीवी में देख लेना, ठीक है ना दोस्तों। दिल से खुशी है, 2007 में जीता था, आज क्या है 2024 है, और कितना होता है आई थिंक 17 साल होता है। ये अठारहवें साल में हमने ट्रॉफी जीती है, 17 साल का इंतजार है। अब T20 World Cup की बात करूं, वैसे तो हमने 2011 में वर्ल्ड कप भी जीता था 50 ओवर का, फिर 2013 में पच्चीस, 50 ओवर की ट्रॉफी भी जीती थी, चैंपियंस ट्रॉफी। तो हमने ट्रॉफी तो जीती है, लेकिन लगातार 4 फाइनल खेले इंडिया ने आईसीसी टूर्नामेंट के। पहले विराट कोहली की कप्तानी में 2021 का डब्ल्यूटीसी फाइनल खेला, फिर दो रोहित शर्मा की कप्तानी में आई थिंक 2023 का डब्ल्यूटीसी फाइनल खेला, फिर रोहित शर्मा की कप्तानी में वर्ल्ड कप 2023 का डब्ल्यूटीसी फाइनल खेला, उसके बाद एशिया कप 2023 का फाइनल खेला, जीते भी, फिर वर्ल्ड कप 2023 का फाइनल खेला और नहीं जीते। मेरे मुंह से निकलता भी जीते, लेकिन 2024 का T20 World Cup खेले और जीते। एक वक्त लग रहा था सही में दोस्तों, दिल से दिल दुख रहा था मेरा, आज नहीं तो कभी नहीं। अभी भी यही लाइन बोल रहा था, आज नहीं जीते तो कभी नहीं जीते, क्योंकि हमें कितनी बार अच्छे मौके मिलेंगे। हमें तो 2023 के वर्ल्ड कप में भी अच्छा मौका मिला था, लेकिन हम वहां पर भी चूक गए थे, लेकिन यहां नहीं चूके। खतरों के खिलाड़ी हैं हम, एक बार चूकेंगे 10 बार नहीं चूकेंगे। ये टैलेंटेड खिलाड़ी है, ये मेहनती खिलाड़ी है, ये रोहित शर्मा की कप्तानी वाली टीम है, ये ऐसी हार जाएगी क्या? ये 150 करोड़ लोगों के दिल की उम्मीदें थी इनसे कि 150 करोड़ लोगों ने इनसे उम्मीदें लगा रखी थी कि नहीं आप जीतो, आपके लिए हम प्रार्थना करेंगे, और प्रार्थना काम आई। हालांकि अफ्रीका के लिए बहुत बुरा लग रहा है, वो फाइनल में गई, पहली बार तो फाइनल में गई, लेकिन उनके लिए भी तालियां बजनी चाहिए यार अफ्रीका के लिए, क्योंकि अफ्रीका को कोई भी फाइनल में रख ही नहीं रहा था। सिर्फ साउथ अफ्रीकन क्रिकेटर्स ने उन अफ्रीका को फाइनल में रखा था। मतलब ये प्रेडिक्शन करते हैं ना कि आप आपकी सेमीफाइनलिस्ट बताओ, आप आपकी फाइनलिस्ट बताओ, तो कहीं लोगों ने तो उस अफ्रीका को सेमीफाइनल में भी सिलेक्ट नहीं किया था। उन्होंने किसको किया था? ऑस्ट्रेलिया को। ऑस्ट्रेलिया फाइनल खेलेगी, इंडिया फाइनल खेलेगी, इंग्लैंड फाइनल खेलेगी, अबे इनको भी चूज कर लेते। और कहीं लोगों ने तो अफगानिस्तान को भी चूज नहीं किया, इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया को चूज कर रहे थे, लेकिन अफगानिस्तान और साउथ अफ्रीका सेमीफाइनल में ही, अफ्रीका फाइनल में ही। इंडिया से तो सबको उम्मीद ही थी। और आई थिंक कोई भी क्रिकेटर ऐसा नहीं था या कोई भी क्रिकेट एक्सपर्ट ऐसा नहीं था जिसने इंडिया को सेमीफाइनल में चूज नहीं किया हो, सबने किया था। लेकिन सेमीफाइनल में साउथ अफ्रीका और अफगानिस्तान को किसी ने नहीं किया था। हेनरिक क्लासेन के तालियां बजनी चाहिए। अगर हेनरिक क्लासन टिका रहता ना तो 18 ओवर में मैच खत्म कर देता। आप भी मानते हो ये बात, मानते हो ना? ईमानदारी से बोलना, अपने दिल पर हाथ रख के, अगर हेनरिक क्लासन टिका रहता तो 18 ओवर में मैच फिनिश कर देता और सबको मार रहा था। और स्पिनर, हमने, मैं पहली बार पछता रहा था कि इंडिया ने 3 स्पिनर खिलाए, और वो कैसे धो रहे थे यार स्पिनर को, ट्रिस्टन स्टब्स, वो हेनरिक क्लासेन, वो क्विंटन डिकॉक, वो तो दांत ही नहीं दे रहे थे, दांत नहीं दे रहे थे मतलब इंडिया के कंट्रोल में ही नहीं आ रहे थे, वो हमारे कंट्रोल में ही नहीं आ रहे थे, हमें तो भाव दे ही नहीं रहे थे ना, ऐसे दे रहे थे, इधर दे रहे थे। वो हेनरिक क्लासन ने क्रि-, ग्राउंड के चारों ओर छक्के मारे, चारों ओर, और वो सूर्य कुमार यादव का कैच, भगवान मैंने तो सोचा नहीं था ऐसा कोई कैच हो सकता है क्या। सूर्य कुमार यादव ने इतना प्यारा कैच पकड़ा, और पहली बार मैंने किसी इंडियन फील्डर को ऐसे कैच पकड़ते हुए देखा। हालांकि डाइव लगाई है, लेकिन वो डाइव नहीं लगाई, वो दौड़े, फिर ग्राउंड के अंदर आए, ग्राउंड के अंदर आने से पहले उन्होंने बॉल उछाल दी, फिर ग्राउंड के बाहर आए और मजा ला दिया यार, एक नंबर केस था और वो टर्निंग पॉइंट था। पहले वो जसप्रीत बुमराह का ओवर, उसके बाद हार्दिक पांड्या ने क्लासन का आउट करा, फिर अर्शदीप सिंह ने काफी अच्छा ओवर फेंका, फिर बुमराह ने भी काफी अच्छा ओवर फेंका और यानसेन को आउट करा, फिर हार्दिक पांड्या ने मिलर का आउट करा, रबाड़ा का आउट करा, सब हो गया। अब यहाँ मैच देख रहा हूँ मैं, हालांकि मैं बॉल कर रहा था, देखो ये axarpatel इंटरव्यू दे रहे हैं, अ, हमारे जय शाह साहब, अ, कॉन्ग्रेचुलेट कर रहे हैं। और हाँ, जय शाह से एक बात आई, क्या बोला था उन्होंने, और सूरत में कौन सा ग्राउंड था, और राजकोट का ग्राउंड था ना दोस्तों, आज मैं आपको गारंटी देती है देता हूं, सॉरी मैंने गलत बोल दिया, आज मेरे शब्द ही नहीं निकल रहे, काफी ज्यादा तोतला रहा हूं मैं। तो भाइयों मैं आपको गारंटी देता हूं, T20World Cup में 2024 के T20World Cup में बारबाडोस में रोहित शर्मा की कप्तानी में टीम इंडिया हमारा झंडा गाड़ेगी या भारत का झंडा गाड़ेगी। और उसकी बात सच हो गई, उस बंदे की बात सच हो गई। उसको भरोसा था रोहित शर्मा के ऊपर। वर्ल्ड कप 2023 हारे थे तो कई लोगों ने बोला था रोहित में यार वो दम नहीं रहा अब, लेकिन उस बंदे ने भरोसा जताया। कई लोग बोल रहे थे हार्दिक पांड्या कप्तान बनेंगे, लेकिन नहीं, उस बंदे ने भरोसा जताया रोहित शर्मा की कप्तानी में और छाती ठोक के बोला, क्या बोला, छाती ठोक के कि 2024 के T20World Cup में बारबाडोस में इंडिया रोहित शर्मा की कप्तानी में भारत का झंडा जरूर गाड़ेगी। सेम टू सेम यही लाइन बोली थी जो मैंने आपको बता दी, ठीक है ना दोस्तों। ये आगे पीछे एक आध वर्ड होगा, लेकिन 2024 के T20World Cup में रोहित शर्मा की कप्तानी में इंडिया भारत का झंडा जरूर गाड़ेगी, ये सेम टू सेम लाइन बोली है मैंने और रटा गई है यार। और thank you जय शाह, आपने इस टीम पर भरोसा जताया। और आज तो दुबे भी अच्छा प्रदर्शन कर गए। मैंने सबको बोला था, आज मैंने जितने भी खिलाड़ी थे ना, ये विराट कोहली, विराट कोहली पे तो हम कुछ भी नहीं बोलते, आज भी प्रदर्शन नहीं करते, लेकिन कहीं खिलाड़ी, मैंने दुबे के बारे में सोचा था, दुबे आज प्रदर्शन कर दो, तुम्हारे सारे पुराने गुना माफ, तुमने जितने भी पहले मैच में गुना कही है ना, सब तुम्हारे लिए माफ, बस आज प्रदर्शन कर दो दिल से, ख्वाहिश से, और उसने कर दी। I think दोस्तों काफी कुछ हो गया है और मैंने स्कोर कार्ड आपको बताया नहीं, मैंने बोला था कि मैं आपको बताता हूं लेकिन मैंने बताया नहीं, चलो बता देता हूं। काफी ज्यादा खुश हूं ना, ये फटाके की आवाज आपको सुनाई दे रही होगी, पीछे भी इधर मेरे इधर पीछे खेत है, खेत के पीछे गांव है, इधर रोड है, सब जगह फटाके फूट रहे हैं। क्यों फूट रहे हैं? इंडिया वर्ल्ड कप जीता यार। तो दोस्तों स्कोर कार्ड की बात करते हैं, रोहित शर्मा काफी जल्दी आउट हो गए थे। पहले ओवर में तो इंडिया ने 11 रन बना दिए थे, उसके बाद भी एक आध दो चौके मार दिए थे रोहित शर्मा ने। एक केशव महाराज को दूसरे ओवर में ही आ गए थे केशव महाराज, तो एक स्वीप शॉट मारा, फिर एक रिवर्स स्वीप शॉट मारा, तो केशव महाराज को दो छक्के पड़ गए। उसके बाद रोहित शर्मा ने एक और चौका मारने की कोशिश करी स्वीप शॉट, तो वहां पर हेनरिक क्लासन ने कैच पकड़ लिया थर्ड अंपायर के पास। उसके बाद या लेग साइड अंपायर जो उनको बोलते हैं ना, थर्ड अंपायर के leg side umpire, sorry leg side umpire के पास मारा तो वो चौका मारने की कोशिश की, लेकिन वो कैच पकड़ा, काफी अच्छा कैच पकड़ा। उसके बाद ऋषभ पंत भी आउट हो गया, वो अजीबोगरीब तरीके से आउट हुए, क्या पता कैसे आउट हुए, मुझे तो अभी तक समझ में नहीं आया। बल्ले का किनारा लगा भी थे कि नहीं, लेकिन लगा था जब भी आउट हुए थे। और उसके अलावा axarpatel आते हैं, फिर वो अपना कमाल कर जाते हैं। हालांकि axarpatel के आने से पहले सूर्या भी आए थे, वो भी आउट हो गए। फिर आते हैं हमारे axarpatel। axarpatel ने मामला संभाल लिया और वो रन आउट हो गए यार। कोई भी कीपर आमतौर पर नॉन स्ट्राइकर एंड पर नहीं मारता है थ्रो, और इसलिए axarpatel काफी ढीले या धीरे-धीरे दौड़ रहे थे, लेकिन उस क्विंटन डिकॉक ने तो मार दिया, ग्लव्स भी पहन रखा था तो भी इतना फास्ट। और आपने देखा होगा ध्यान से तो क्विंटन डिकॉक ने पहले समय लिया, क्योंकि उसको पता था axarpatel धीरे जा रहे हैं, मेरे पास टाइम है। उसने थोड़ा टाइम लिया नहीं फिर दिया और पक्का हो गया यार, थ्रो लग भी गया और इतना सा बल्ला बच गया। क्विंटन डिकॉक को, सॉरी axarpatel out हो गए क्विंटन डिकॉक के रन आउट के थ्रू। उसके बाद shivamdube आए, वो अच्छा प्रदर्शन किया उन्होंने, और उसके बाद हार्दिक पांड्या ने भी ठीक-ठाक सा प्रदर्शन किया। ravindrajadeja तो दो गेंद में दो ही रन बना पाए और आउट हो गए, क्योंकि एक गेंद में दो रन ले लिए तो उसके बाद दूसरी गेंद पे केशव महाराज ने काफी अच्छा कैच पकड़ा, वो एनरिक नोर्किया की गेंद पर आउट हुए, तो वो आखिरी ओवर की आखिरी गेंद थी। उसके बाद अर्शदीप, अर्शदीप सिंह ने काफी अच्छी गेंदबाजी की, बुमराह ने वो रीजा हेंड्रिक्स को बोल्ड करा, फिर एडन मार्करम को हमारे क्या बोलते हैं, अ, अर्शदीप सिंह ने आउट करा, ऋषभ पंत ने काफी अच्छा कैच पकड़ा, विराट कोहली इंटरव्यू दे रहे हैं देखो, है ना, आप भी देख रहे होंगे मुझे पता है। और मेरी वीडियो तो ये ट्रॉफी जी सेरेमनी खत्म होने के बाद ही अपलोड होगी, क्योंकि अभी तो मैं शूट ही कर रहा हूँ और ट्रॉफी सेरेमनी अभी चालू भी नहीं हुई है, तो शायद लेट ही आपको वीडियो देखने को मिले है। लेकिन दोस्तों मैंने कोई देरी नहीं की है, जैसे ही मैच खत्म हुआ मैं वीडियो बनाने आ गया हूँ। और क्या बोले यार, सबने अच्छी गेंदबाजी की, स्पिनर्स ने हमारे अच्छी गेंदबाजी नहीं की है। हालांकि axarpatel को एक विकेट मिला है और कुलदीप यादव को विकेट मिला है क्या, मुझे याद नहीं आ रहा कि कुलदीप यादव को विकेट मिला है। हालांकि axarpatel को एक विकेट मिला है और सारे फास्ट बॉलर्स को मिले। हार्दिक पांड्या ने भी काफी अच्छी गेंदबाजी की यार, इस बंदे को मत भूलो, सब आईपीएल में इस बंदे को हेट कर रहे थे। तो हार्दिक पांड्या ने एक लाइन जरूर बोली थी जो कि आजकल इंस्टाग्राम पर काफी ज्यादा वायरल हो रही है या सोशल मीडिया पर काफी ज्यादा वायरल हो रही है। उसने बोला था बुरे समय की एक बात अच्छी होती है कि यह भी बीत जाता है, और हार्दिक पांड्या का बुरा समय आईपीएल 2024 में बीत गया। T20 World Cup उनकी दिल के बहुत करीब होगा ये 2024 का, ये वो कभी नहीं भूलेंगे, क्योंकि वो वर्ल्ड कप जीते भैया नहीं भूलेंगे वो। और अब मैं आपको गारंटी देके दे, लिख के दे रहा हूं, अब इंडिया को आईसीसी ट्रॉफी जीतने से कोई नहीं रख-, रोक सकता। वो 2025 की चैंपियंस ट्रॉफी भी जीतेगी, वो वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप भी जीतेगी 2025 की, है ना। और अब इनको कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि वो एक ही कदम होता है। 13 साल से या 10 साल से, 11 साल से हम जीते नहीं आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी, मतलब चैंपियंस ट्रॉफी हम 2013 में जीते थे, उसके बाद हम आईसीसी ट्रॉफी नहीं जीते, 11 साल हो गए। 11 साल का वो थोड़ा दबाव था यार, अभी 11 साल से नहीं जीते, नहीं जीते, अब उनके ऊपर दबाव खत्म हो गया, क्योंकि अभी उन्होंने जीत ली है 2024 में ट्रॉफी, अब 2025 में भी जीत सकते हैं। उनके पास वो कॉन्फिडेंस आ गया है, उनके पास वो फाइनल में जीतने का कॉन्फिडेंस आ गया है, उनके पास वो अब दबाव नहीं है उनके पास कि नॉकआउट्स मैच में हम चोक कर जाते हैं। अब चोकर्स नहीं है हमारी इंडियन टीम, अभी भी साउथ अफ्रीका टीम चोकर्स है, लेकिन फाइनल खेली उनके लिए तालियां बजती है। तो दोस्तों I hope आपको मेरी जानकारी अच्छी लगी होगी, और अगर आपको मेरी जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तब तक के लिए बाबा जय हिंद, वंदे मातरम। क्योंकि मुझे भी ट्रॉफी सेरेमनी देखनी है इंडिया की। इंडिया जब ट्रॉफी लिफ्ट करेगी ना, India lift the world cup, वो किसने बोला था? वो 2007 में कमेंट्री करी थी किसने, मुझे याद नहीं है, लेकिन वो बोला था India lift the world cup. अभी भी इंडिया ने वर्ल्ड कप लिफ्ट कर लिया, इसलिए मुझे ट्रॉफी सेरेमनी देखनी है। तब तक ले बाबा जय हिंद, वंदे मातरम।